नमस्कार, आप देख रहे हैं the angle. मैं हूँ आपके साथ दीपाली माथुर। नजर डालते हैं इस वक्त की सुर्खियों पर। अमेरिकी विदेश मंत्री आज दो दिवसीय दौरे पर आएँगे भारत, कई मुद्दों को लेकर करेंगे चर्चा। राजस्थान में गहलोत सरकार का कर्मचारियों को तोहफा, कार्मिक कल्याण कोष का किया गठन। राजस्थान में मंत्रिमंडल गठन का काउंटडाउन शुरू, प्रभारी अजय माकन कल आएँगे जयपुर। राजस्थान भाजपा में खींचतान हुई तेज, रणधीर सिंह भिंडर ने गुलाबचंद कटारिया को उनके सामने चुनाव लड़ने की दी चुनौती। अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन आज अपने दो दिवसीय दौरे पर भारत आएँगे। इस दौरे में अफगानिस्तान में सुरक्षा हालात, हिंद प्रशांत में संपर्कों को बढ़ावा देना और कोरोना महामारी की चुनौतियों से निपटने समेत कई अहम मुद्दों पर चर्चा होगी। ब्लिंकन कुवैत रवाना होने से पहले बुधवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिलेंगे। पीएम से पहले वे विदेश मंत्री एस जयशंकर और राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल से भी मिलेंगे। सरकारी सूत्रों ने बताया कि आज से शुरू हो रहे ब्लिंकन के दो दिवसीय भारत दौरे में चार देशों के समूह क्वाड के ढांचे के तहत मजबूत गठजोड़ बनाने पर प्रमुख रूप से चर्चा होगी। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी पाँच दिवसीय दौरे पर दिल्ली पहुँची। बार पश्चिम बंगाल की सत्ता संभालने के बाद ये उनका राष्ट्रीय राजधानी का पहला दौरा है। वे आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात कर सकती है। सूत्रों के मुताबिक ममता बनर्जी बुधवार को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद से भी मुलाकात कर सकती है। बनर्जी का कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी के अलावा कमलनाथ, आनंद शर्मा और अभिषेक मनु सिंघवी समेत अन्य कांग्रेसी नेताओं से भी मुलाकात का कार्यक्रम है। दिल्ली एनसीआर में आज सुबह झमाझम बारिश हुई। इससे पहले सावन के पहले बारिश न होने से लोगों को काफी मायूसी का सामना करना पड़ा था। आज सुबह हुई बारिश से लोगों को गर्मी और उमस से राहत मिली है। मौसम विभाग ने आज बारिश की संभावना जताई है, जिसके मद्देनजर राजधानी में तड़के बारिश हुई। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की बजट घोषणा अपने जमीनी धरातल पर उतर आई है। प्रदेश में तीन हजार करोड़ रुपए के कार्मिक कल्याण कोष का गठन हो गया है। वित्त विभाग के आदेश जारी होने के साथ ही गहलोत सरकार ने सेवारत और सेवानिवृत्त कर्मचारियों को बड़ा तोहफा दिया है। वित्त विभाग के आदेश के अनुसार कार्मिक कल्याण कोष में तीन हजार करोड़ रुपए का बजट रखा है। राज्य के वित्त विभाग ने आदेश जारी कर दिए हैं। कार्मिक कल्याण कोष के गठन होने से राज्य सरकार के करीब बारह लाख तीस हजार सेवारत और सेवानिवृत्त कर्मचारियों के लिए उनकी विभिन्न आवश्यकताओं हेतु कम ब्याज दर पर ऋण के माध्यम से वित्त की व्यवस्था की जाएगी। राजस्थान में कम बारिश को लेकर गहलोत सरकार कंटीजेंसी प्लान बनाने की तैयारियों में जुट गई है। सीएम अशोक गहलोत ने कहा कि राज्य सरकार प्रदेश में मानसून के दौरान अब तक औसत से कम वर्षा की स्थिति में कृषि और पेयजल व्यवस्था के लिए पूरी तरह सजग है। उन्होंने संबंधित विभागों के अधिकारियों को सभी आवश्यक तैयारियां सुनिश्चित करने के निर्देश दिए हैं। सीएम गहलोत मुख्यमंत्री निवास से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से आपदा प्रबंधन और कृषि विभाग की समीक्षा बैठक ली। इसी दौरान मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने बारिश के आंकड़े बताने में हड़बड़ी पर प्रमुख सचिव आनंद कुमार को फटकार लगाई।
राजस्थान में गहलोत सरकार में मंत्रिमंडल फेरबदल को लेकर काउंटडाउन शुरू हो चुका है। प्रदेश प्रभारी अजय माकन इस पूरी कवायद को लेकर एक बार फिर से कल जयपुर आ रहे हैं। वे दो दिन तक कांग्रेस विधायकों से रायशुमारी कर जानेंगे कि कौन सा मंत्री कैसा काम कर रहा है, संगठन की कितनी सुनवाई होती है। साथ ही जिला अध्यक्षों और राजनीतिक नियुक्तियों को लेकर भी माकन उनसे राय जानेंगे। इसके बाद आगे का स्वरूप तैयार होगा। सूत्रों के अनुसार विधायकों को अजय माकन से मिलवाने की ज़िम्मेदारी सरकार के मुख्य सचेतक महेश जोशी को दी गई है। वे 50-50 के ग्रुप में विधायकों को माकन से मिलवाने का काम करेंगे। राजस्थान में दो सीटों पर विधानसभा के उपचुनाव होने वाले हैं। चुनाव आयोग ने अभी तक इसकी तारीख घोषित नहीं की है। वहीं उपचुनाव से पहले भाजपा में खींचतान जारी है। नेता प्रतिपक्ष गुलाबचंद कटारिया के बयान पर रणधीर सिंह भिंडर ने पलटवार किया है। उन्होंने उन्होंने कटारिया को चुनौती दी है कि वे उनके सामने चुनाव लड़ ले। वल्लभनगर में कौन पहले और कौन किस नंबर पर रहेगा ये तय हो जाएगा। गौरतलब है कि गुलाबचंद कटारिया ने कहा था कि वल्लभनगर में भिंडर को टिकट देने का सवाल नहीं उठता है। राजस्थान प्रशासनिक सेवा भर्ती 2021 के लिए कल से ऑनलाइन आवेदन शुरू हो रहे हैं। राजस्थान लोक सेवा आयोग ने नौ सौ अट्ठासी पदों पर भर्ती निकाली है। नौ सौ अट्ठासी पदों पर भर्ती के लिए 27 अगस्त तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। कैंडिडेट्स का सिलेक्शन प्री व मेन लिखित परीक्षा और इंटरव्यू के आधार पर किया जाएगा। इसके लिए प्री एग्जाम का पाठ्यक्रम भी जारी कर दिया गया है। आयोग द्वारा जारी विज्ञापन में ईडब्ल्यूएस अभ्यर्थी के लिए पहली बार आरक्षण इस सेवा में लागू किया गया है। पेपर 200 नंबर का होगा। राजस्थान के पूर्व सैनिक कल्याण बोर्ड के चेयरमैन प्रेम सिंह बाजोर पर हमले की हर तरफ निंदा हो रही है। अजीतगढ़ गीतांजलि सेवा समिति ने कल हुए प्रेम सिंह बाजोर पर हमले की निंदा की है। समिति ने दोषियों पर कार्रवाई को लेकर अजीतगढ़ नायब तहसीलदार को ज्ञापन दिया है। गीतांजलि सेवा समिति के अध्यक्ष डॉक्टर मंगल यादव ने सरकार से दोषियों पर कार्रवाई करने की मांग की है। उन्होंने कहा कि हमले की सभी प्रदेशवासी घोर निंदा करते हैं। राजस्थान में मानसून की मेहरबानी के चलते हल्की से मध्यम बारिश दर्ज की गई। देश के पांच जिलों में भारी से अति भारी बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया है। वहीं पूर्वी राजस्थान के अधिकांश जिलों में हल्की बारिश के साथ मेघ गर्जन और वज्रपात होने की भी संभावना जताई है। मौसम विभाग के अनुसार मानसूनी सप्ताह के चलते आगामी दो से तीन दिन में अधिकतम तापमान में दो से चार डिग्री की गिरावट की संभावना है। वहीं सोमवार को प्रदेश में जमकर बारिश हुई। बारां झालावाड़ में नदियां उफान पर आ गई। टोक्यो ओलंपिक में भारत ने मेंस हॉकी स्पर्धा के पूल ए के अपने तीसरे मैच में स्पेन को 3-0 से हरा दिया। भारत की ओर से रुपिंदर पाल सिंह ने दो जबकि सिमरनजीत सिंह ने एक गोल दागा। भारत ने अपने पहले मैच में न्यूजीलैंड को 3-2 से हराकर विजयी शुरुआत की थी, लेकिन ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ एक तरफा मुकाबले में उसे एक सात की करारी हार का सामना करना पड़ा था। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।